नमस्कार आप सभी लोग का स्वागत हैं हमारे नीज चलन में आज हम आ चुके हैं गोरपूर के पिपराई छेत्र के गराम सबाग गवरा में जहां के गरामीडों का ऐसा आरोप है कि यहां के परधान ने सौचालय के नाम पे 2,000 और आवास के नाम पे 5500 रुपए दबावपूर वसूली किया गया है आइए जानते हैं यहीं के आवास को दिखाएंगे जरा यहां के इसके लिए इनों ने यहां के गराम परधान स्री रामा कांच सिंग जी ने 500 रुपए जमा करा लिए लेकिन आव अपने पती का नाम बताएं आपका आवास मिला है नाम मिला है वाम परधान जी की नीती कैसी होगी जो ऐसे गरीब लोगों के पैसे को ले करके अपनी तिजोरी भर रहे हैं नाली के नाम पे यहां गड्डे पड़े हुए है गाओं के आप महौल देख सकते हैं आप इस खिती देख सकते हैं कि इतनी बूरी हाला था है यहां पे नाली के नाम पे हर घर पे गड्डे खने गया है नाली नहीं बनी हुई है एक और ऐसा ही मामला सामने आया है जहां पर आवास के नाम पर बीस हजार रुपए अपने परधान जी ने ले लिया है आईये जानते हैं उन्हीं के जुबानी आपका आवास आया है जैसा कि आप देख सकते हैं विकलांग आदमी को भी एहां के गराम परधान छोड़ नहीं रहे हैं इनका भी पैसा इन्होंने बीस हजार रुपए ले करके आप देख सकते हैं इनका हाथ सही नहीं है इसी के साथ आईये जानते हैं एक और ऐसा ही मामला गराम सवागवरा का जहां पे रामा कंत जी ने चार साल पहले घर का रजिस्टेशन के नाम पे 500 रुपया ले लिया लेकिन अभी तक आवास के नाम पे जुगई जोपड़ी देखने को मिल लई आप सोच सकते हैं कैसी मान सिख्टा है ये परधान की और देखिए कैसी हालात है इन लोगों की आप देख सकते हैं कि घर के नाम पे जुगई जोपड़ी किस तरह से दिखाई दे रहा है अधे आईए जानते हैं और बात करते हैं इस घर के रहने वाले से भाधी अखिटी के अपको आवास मिला है याभाव ऐस दो वास कितने इस पहले लिए हो देखने चार साल पर लिए कि देखिए और आपको बता दे कि हमारी टीम से बात करने के दौरान गराम प्रदान गवरा के श्री रामाकान सिंग जी ने बताया कि उनके लगाया गया है ये सभी आरोप गलत हैं और ये उनके छवी को बिगाडने की कोशिश की जा रहे हैं जैसा कि उन्होंने बताया कि चुनाव राइड करते हुए इनके छवी को बिगाडा जा रहा है पातचीत के दौरान हमें पता चला कि जो नाली का विशय है नाली के विशय पर काम करना शुरू कर दिया गया है नाली बनावाना शुरू कर दिया गया है ग्राम सब्सक्राइब